नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पर। और आज हम बात करने वाले हैं स्पीकर के enclosure के बारे में, यानी कि enclosure कितने तरह का होता है और किस तरह के enclosure से किस तरह की आवाज़ आती है। तो दोस्तों आप ये जान लीजिए कि आप मार्केट से अच्छे से अच्छा स्पीकर ड्राइवर खरीद के लेके आएंगे, लेकिन अगर उसका sound box या enclosure या कैबिनेट अच्छा नहीं होगा तो उसमें से आवाज़ अच्छी नहीं आएगी। वैसे तो अगर आप अपने स्पीकर को किसी भी तरीके के बॉक्स में डाल दें तो आवाज़ उसमें से आएगी, लेकिन दोस्तों एक प्रॉपरली डिजाइंड जो enclosure होता है उस आवाज़ का मुकाबला कभी भी बिना डिज़ाइन वाला बॉक्स नहीं कर सकता है। और स्पीकर का enclosure ही बिल्कुल बेसिक पॉइंट है ऑडियो अच्छी लेने के लिए। और दोस्तों ये भी जान लीजिए कि ऑडियो जो ओवरऑल आती है उसमें enclosure ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एम्पलीफायर से भी। अगर आप एक बहुत अच्छा एम्पलीफायर यूज़ कर रहे हैं लेकिन आपका enclosure अच्छा नहीं है तो आपको अच्छा परफॉर्मेंस नहीं मिलेगा। इस वीडियो में आप जान लीजिए कि enclosure क्या होता है, कैसे होता है, कितने Types का होता है और किस तरह के enclosure की परफॉर्मेंस अच्छी होती है, ताकि जब भी आप enclosure बनाने के लिए आगे बढ़ें तो आपके माइंड में एक सेटअप हो कि हाँ मुझे ये वाला enclosure बनाना है। तो दोस्तों स्पीकर का enclosure कैबिनेट या sound box तीन टाइप का होता है दोस्तों। पहला होता है Sealed टाइप का, दूसरा होता है वेंटेड टाइप का और तीसरा होता है band pass type का। तो सबसे पहले हम दोस्तों आते हैं Sealed टाइप पर। तो जैसा कि आप नाम से ही समझ जा रहे हैं, ये एक ऐसा sound box होता है, ऐसा enclosure होता है जो चारों तरफ से सील होता है, जैसा कि आप फिगर में देख रहे हैं। Sealed का मतलब दोस्तों कोई भी एयर इसके अंदर ना जा सकती है और ना ही इससे बाहर आ सकती है, यानी कि बाहर के एनवायरनमेंट से स्पीकर के बैक साइड को ये कंप्लीटली डीकपल कर देता है, कंप्लीटली हटा देता है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि स्पीकर में बैक वेव और फ्रंट वेव दोनों निकलता है, तो फ्रंट वेव को ये फुली कैंसिल कर देता है। इस तरीके से सिर्फ आगे की वेव्स आपको सुनाई देती है। और इस enclosure के अंदर की हवा जो होती है दोस्तों, वो आपके स्पीकर के डायाफ्राम के लिए एक स्प्रिंग या कुशन का काम करती है। इसकी वजह से आपके स्पीकर के डायाफ्राम की जो फड़फड़ाहट होती है वो काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाती है। और दोस्तों Sealed टाइप का बॉक्स बनाना, डिज़ाइन करना सबसे आसान होता है, क्योंकि इसमें आपको सिर्फ बॉक्स का वॉल्यूम चाहिए होता है। और वो वॉल्यूम कहाँ से मिलता है दोस्तों, तो हर मैन्युफैक्चरर आपको अपनी वेबसाइट पर या डेटा शीट में देता है कि इस पर्टिकुलर स्पीकर के लिए Sealed डिज़ाइन के लिए कितना इंटरनल वॉल्यूम होना चाहिए। जैसे कि इस पर्टिकुलर सबवूफर के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों, सबसे पहला मॉडल आप देख रहे हैं उसमें आपको दिया हुआ है स्पीकर मैन्युफैक्चरर की तरफ से कि अगर आप Sealed enclosure बनाते हैं तो आपको पैंतीस पॉइंट चार लीटर का वॉल्यूम चाहिए। इसी तरीके से बाकी स्पीकर्स में भी दिया हुआ है कि अगर आप Sealed इसका enclosure बनाते हैं तो कितना वॉल्यूम चाहिए। हाँ, इस वॉल्यूम में से जो स्पीकर आप उसमें लगा रहे हैं उस स्पीकर का वॉल्यूम आपको माइनस कर देना है, तभी करेक्ट आपका वैल्यू आएगा। और इस तरह के enclosure का फ़ायदा क्या है दोस्तों, मैं बता देता हूँ।
सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये है कि इजी टू डिज़ाइन, यानी कि डिज़ाइन करने में बहुत ही ईजी होता है। दूसरा फ़ायदा है दोस्तों कि ये साइज़ में स्मॉल होता है, बहुत ज़्यादा जगह आपकी वेस्ट नहीं होती है। और तीसरा फ़ायदा दोस्तों, ये बनाने में आसान तो होता ही है, नो कैलकुलेशन नो झंझट। चौथा फ़ायदा ये है दोस्तों कि अगर आप बनाते समय डिज़ाइनिंग में कुछ एरर करते हैं, यानी कि कैलकुलेशन में थोड़ा मोड़ा एरर आता है, तो इससे कोई बहुत दिक्कत नहीं होती है, इसमें ठीक ठाक ही ये चलता है। नेक्स्ट फ़ायदा है इसका दोस्तों कि पावर हैंडलिंग बहुत ही अच्छी हो जाती है इसकी, because आपका स्पीकर बंधा होता है कुशनिंग से, तो इसलिए फड़फड़ाता नहीं है, इसलिए जितनी भी वाटेज होती है उतनी वाटेज आप स्पीकर को आराम से दे सकते हैं। नेक्स्ट फ़ायदा है दोस्तों कि जो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स होता है इसका बहुत फ्लैट होता है, यानी कि जिस फ्रीक्वेंसी के लिए भी आपका स्पीकर डिज़ाइन किया गया है उसके ऊपर और नीचे काफ़ी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी तक ये बहुत फ्लैट रिस्पॉन्स देता है। ऐसा नहीं कि किसी फ्रीक्वेंसी को अचानक बढ़ा दे बेस को और अचानक घटा दे। ट्रांजिएंट रिस्पॉन्स यानी कि फास्ट बेस जो आता है, जैसे कि ढोलक या ड्रम्स वगैरह के होते हैं, जो किक्स होते हैं, वो इसमें बहुत अच्छे आते हैं। लूज बेस में अच्छा काम नहीं करता है। और नुकसान क्या है दोस्तों, तो इसका नुकसान बस ये है दोस्तों कि इसकी इफ़िशियंसी बहुत ज़्यादा कम होती है, क्योंकि आपने बैक साइड के वेव्स को काट दिया, उसको इन्वायरमेंट में आने नहीं दिया, तो इफ़िशियंसी इसकी कम हो गई, बहुत तेज़ आवाज़ ये नहीं करता है। नेक्स्ट टाइप को हम बोलते हैं दोस्तों ported enclosure, वेंटेड इनक्लोजर या Bass Reflex enclosure, कुछ भी आप बोल सकते हैं। तो इसकी मेन थ्योरी ये होती है दोस्तों कि इसमें एक वेंट होता है, होल होता है, पोर्ट होता है। वो पोर्ट कहीं भी हो सकता है, आगे हो सकता है, पीछे हो सकता है, दाएं बाएं भी हो सकता है, नीचे भी हो सकता है और किसी भी शेप का हो सकता है, यानी कि स्क्वायर हो सकता है, रेक्टेंगुलर हो सकता है, राउंड हो सकता है। तो कुल मिला के इस तरह के इंक्लोजर में एक पोर्ट होता है जिससे कि हमारी हवा इसमें पास करती है। और दोस्तों इसकी डिज़ाइन कुछ इस तरीके से रखी जाती है, जो ऑडियो हमारे होल से निकल रही है, पोर्ट से निकल रही है, और जो ऑडियो हमारे स्पीकर से निकल रही है, दोनों मिल जाती हैं। तो दोस्तों ये स्पीकर कुल मिला के आप कह सकते हैं कि इसमें एफिशिएंसी, क्वालिटी और इकोनॉमी, हर चीज़ का एक बहुत अच्छा बैलेंस्ड मिक्सचर है। ये बहुत ही अच्छा इंक्लोजर माना जाता है, ज़्यादा डिज़ाइन में भी डिफ़िकल्ट नहीं होता है। तो सारी क्वालिटीज इसके अंदर है। इसी वजह से दोस्तों होम ऑडियो और बाकी जगहों पर इस इंक्लोजर का सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। और दोस्तों जो इसमें पोर्ट होता है, तो आप ऐसे समझते हैं कि पोर्ट बस ऐसे एक लगा दिया, एक कोई हमने पाइप लगा दिया, तो ऐसा कुछ नहीं है। पोर्ट का रेडियस, पोर्ट की लेंथ, ये सारी चीज़ें कैलकुलेशन से आती हैं और इनके सॉफ्टवेयर होते हैं, उनसे ही आप निकाल सकते हैं कि अगर आपने एक पर्टिकुलर ड्राइवर लगाया है तो कितने पोर्ट का लेंथ होगा, कितनी पोर्ट की रेडियस होगी और कितने आपके वॉल के हाइट, लेंथ, विड्थ, सारी चीज़ें जो है आपको सॉफ्टवेयर से निकालनी है।
और इसके फ़ायदे क्या है दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ। पहली बात तो है कि इसकी इफिशियंसी Sealed वाले से बहुत ज़्यादा होती है, थ्री डेसिबल्स ज़्यादा होती है। और ऑडियो की दुनिया में आप जानते हैं थ्री डेसिबल्स का मतलब होता है डबल साउंड पावर, यानी कि डबल एस पी एल। और दूसरी बात है दोस्तों, जो Sealed वाला था उसकी जो स्पीकर की रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी थी, जैसे मान लीजिए कि पचास हर्ट्ज है तो वो पचास हर्ट्ज मिनिमम पैदा कर सकता था Sealed वाला, लेकिन ये पोर्टेड वाला है पचास हर्ट्ज के भी नीचे जा सकता है, क्योंकि पोर्ट की साइज़ के हिसाब से, लेंथ के हिसाब से हम इसको लोअर फ्रीक्वेंसी के लिए भी ट्यून कर सकते हैं। यानी कि जितने रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी का आपने ड्राइवर लिया है उससे कम फ्रीक्वेंसी भी आप Bass Reflex designing में ले सकते हैं। ये एक बहुत बड़ा फायदा है। इसके नुकसान क्या है दोस्तों जान लीजिए। पहली बात तो टाइट बेस उतनी अच्छी नहीं देता है जितना कि आपका SealedEnclosure देता है। दूसरी प्रॉब्लम है दोस्तों इसके साथ कि डिजाइनिंग इसकी सिंपल नहीं है, थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन Sealed की तुलना में कॉम्प्लिकेटेड है। आपको सारी चीज़ें कैलकुलेट करनी है, सिर्फ आपको इंटरनल वॉल्यूम ही ध्यान में नहीं रखना है, पोर्ट लेंथ और स्पीकर प्लेसमेंट, बहुत सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट प्रॉब्लम है दोस्तों, हाई वॉल्यूम पे थोड़ा सा इसमें डिस्टॉर्शन आ जाता है, क्योंकि एयर जब पोर्ट से ज़्यादा तेज़ से निकलने लगती है तो एयर पोर्ट से रगड़ती है। और रोल ऑफ मैंने बताया दोस्तों, जैसे कि आप एक पर्टिकुलर ऑडियो सॉन्ग आप बजा रहे हैं, लेकिन उसमें अचानक से वो फ्रीक्वेंसी आ गई जिसके लिए ये आपका Bass Reflex speaker tuned है, यानी कि बेस अचानक बढ़ेगा और अचानक घटेगा, ये प्रॉब्लम होती है। और सिर्फ इंफॉर्मेशन के लिए बता देता हूँ दोस्तों, एक पैसिव रेडिएटर स्पीकर होता है, वो भी Bass Reflex का ही एक टाइप है। जहां पर आपका पोर्ट लगा है वहां पर आप एक पैसिव रेडिएटर लगा देते हैं। पैसिव रेडिएटर में एक वेट लगाया जाता है और उसकी एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी होती है, उस फ्रीक्वेंसी पर आते ही वो रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी पैदा करने लगता है, जिसकी वजह से अचानक वो बेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और because passive radiator लगाने से हवा भी अंदर से बाहर नहीं जाती, तो जो हवा की वजह से डिस्टॉर्शन आता है वो भी कम हो जाता है। और पैसिव रेडिएटर वहाँ पे लगाया जाता है दोस्तों जहाँ स्पेस की बहुत कमी होती है। इसी वजह से दोस्तों आजकल जो ब्लूटूथ स्पीकर्स वगैरह आ रहे हैं या जो भी आप छोटे छोटे ऑडियो सिस्टम क्लास डी वाले देखेंगे तो सभी में आप देखेंगे कि बेस रेडिएटर लगा होता है, पैसिव रेडिएटर लगा होता है। तो कम स्पेस में अच्छी ऑडियो निकालने के लिए पैसिव रेडिएटर एक बहुत ही अच्छा उपाय है। तीसरा जो टाइप है दोस्तों, जिसे हम बैंड पास कहते हैं, ये भी एक पोर्टेड का ही टाइप है, लेकिन इसमें दोनों कैरेक्टर हैं, पोर्टेड वाले भी कैरेक्टर हैं और Sealed वाले भी कैरेक्टर हैं। जैसा कि आप नाम से ही समझ गए होंगे कि एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी बैंड को पास करता है, इसीलिए इसका नाम बैंड पास रखा गया है। जैसा कि आपने देखा दोस्तों Sealed और Bass Reflex में कि आपको स्पीकर दिखाई दे रहा था, आपको पता चल रहा था कि स्पीकर कहाँ है, लेकिन बैंड पास का सबसे पहला कैरेक्टर यही है कि इसमें आपको स्पीकर नहीं दिखाई देगा, स्पीकर अंदर लगा होता है, इसमें बाहर सिर्फ पोर्ट होते हैं। मैंने बताया था आपको दोस्तों कि Sealed का फ्रीक्वेंसी रिस्पांस थोड़ा वाइड होता है, यानी कि एक ज़्यादा फ्रीक्वेंसी बैंड को कवर करता है।
बेस वाला उससे कम फ्रीक्वेंसी बैंड को कवर करता है और जो band pass enclosure होता है दोस्तों उसका फ्रीक्वेंसी बैंड बहुत ही नैरो होता है, यानी कि वो एक बहुत पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी को ही पकड़ के बूस्ट करता है और वैसी फ्रीक्वेंसी आते ही दोस्तों अचानक ही बहुत ही ज़्यादा बूस्ट कर देता है, तो इसका गेन पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी के लिए बहुत ही ज़्यादा होता है। और बैंड पास में भी कई टाइप के इंक्लोजर होते हैं दोस्तों, जैसे फोर्थ ऑर्डर का होता है। फोर्थ ऑर्डर में देखेंगे कि स्पीकर के एक साइड में Sealed रहेगा और एक साइड में पोर्ट रहेगा। नेक्स्ट होता है आपका सिक्स ऑर्डर का। सिक्स ऑर्डर में देखेंगे स्पीकर के बैक और फ्रंट दोनों चैम्बर जो हैं दोनों ही पोर्टेड चैम्बर्स हैं। और एट ऑर्डर का जो बैंड पास बॉक्स होता है दोस्तों उसमें आप देखेंगे कि स्पीकर के फ्रंट और बैक दोनों में पोर्ट है और वो दोनों पोर्ट एक तीसरे इंक्लोजर में है जिसमें खुद से पोर्ट लगा हुआ है। यानी कि जैसे जैसे बैंड पास का नंबर आगे बढ़ता जाएगा फोर, सिक्स और एट, वैसे ही इसका फ्रीक्वेंसी बैंड बहुत ही नैरो होता चला जाएगा। और आइए अब इसका फायदा जान लेते हैं दोस्तों कि बैंड पास का फायदा क्या है। तो सबसे पहला फायदा तो है दोस्तों इफिशियंसी। इसकी इफिशियंसी Sealed की तुलना में फाइव डेसिबल्स ज़्यादा होती है, यानी कि आप एक तरह से कह सकते हैं चार गुना। दूसरा फायदा है दोस्तों कि इसमें आपका सबवूफर because enclosed होता है दो लेयर्स के बीच में, इसलिए बूफर का मूवमेंट बहुत कम होता है, यानी यानी कि उसकी कोन बहुत ही कंट्रोल मूवमेंट करती है, तो बूफर आपका सेफ रहता है। और नेक्स्ट इसका बेनिफिट है दोस्तों कि जहाँ पे आपको बहुत ही ज़्यादा साउंड प्रेशर लेवल चाहिए, यानी कि आपको चाहिए कि मुझे एक फ्रीक्वेंसी ही चाहिए लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा चाहिए, वहाँ पे इसका यूज होता है। जैसा कि आप होम थिएटर वगैरह में देख रहे हैं आजकल जितने भी छोटे इस तरीके के सबवूफर आते हैं सभी फोर्थ ऑर्डर के होते हैं। इसी वजह से दोस्तों मात्र फोर इंच का सबवूफर इसके अंदर लगा होता है, लेकिन बहुत ही अच्छा बेस रिस्पॉन्स आता है। ये अलग बात है कि मिड बेस वगैरह ये बिल्कुल ही नहीं दे पाता है, लेकिन फिर भी रूम वगैरह में आदमी को इतना पता नहीं चलता है, इसलिए हमको लगता है कि इतने छोटे स्पीकर से कितनी अच्छी बेस आ रही है। आप सोचिए कि अगर band pass enclosure जो है बड़े स्पीकर जैसे कि पंद्रह इंच, अठारह इंच, इक्कीस इंच में अगर बनाया जाए तो कितना ज़्यादा बेस ये देगा, बहुत ही एक्सट्रीम बेस ये देगा दोस्तों। और नुकसान क्या है दोस्तों? नुकसान ये है कि पहला तो इसका इंक्लोजर बड़ा होता है, अगर आप स्पेस सेविंग के चक्कर में हैं तो फिर उसमें ये फिट नहीं बैठता है। दूसरी बात है दोस्तों कि डिज़ाइन करने में बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है। एक एक टी एस पैरामीटर स्पीकर का आपके पास होना चाहिए और बिल्कुल कैलकुलेटेड करेक्ट होना चाहिए, उसको आप अच्छे से सॉफ्टवेयर में डालिए। आपके हिसाब से इसमें फ्रीनेस बिल्कुल नहीं है, जो डेटा आता है बिल्कुल आपको वैसे ही बनाना है। और नेक्स्ट प्रॉब्लम है दोस्तों कि अगर आपने सही से नहीं इसको बनाया तो जिस फ्रीक्वेंसी के लिए आप इसको बनाना चाहते हैं वो फ्रीक्वेंसी कभी नहीं निकलेगी और बाकी फ्रीक्वेंसी भी डिस्ट्रॉय हो जाएगी। यानी कि डिज़ाइनिंग के मामले में बहुत डिफ़िकल्ट भी है और एरर के लिए ये बिल्कुल भी टॉलरेंट नहीं है, बिल्कुल भी आपकी गलतियों को ये माफ़ नहीं करता है। तीसरी बात है दोस्तों कि because आपको मैंने बताया कि इसमें कोन का मूवमेंट बहुत कम होता है, तो अगर आप इस सबवूफर को ज़्यादा भी पावर देते हैं तो आपको ये नहीं पता चलेगा, because speaker अंदर है तो आपको ये नहीं पता चलेगा कि कितनी ज़्यादा कोन में उसके मूवमेंट हो रही है, और आप उसको बढ़ाते ही जाएंगे। अगर आपने रेटिंग के हिसाब से एम्पलीफायर नहीं लगाया तो आप खूब बढ़ाएंगे, बोलेंगे कि यार अभी तो बड़ी अच्छी आवाज़ आ रही है, और वो स्पीकर आपका उड़ जाएगा, क्योंकि हमें स्पीकर विजिबल नहीं है और उसकी कोन का मूवमेंट हमें पता नहीं चल रहा है। तो दोस्तों बैंड पास का फायदा और नुकसान आपने जान लिया। इसके अलावा भी दोस्तों प्रोफेशनल ऑडियो में कुछ तरीके के यूज़ होते हैं। ये तीन बेसिक थे, बाकी जो भी हैं वो इसके डेरिवेटिव्स हैं, इससे ही बने हैं। जो नेक्स्ट टाइप है दोस्तों उसको ऑडियो फाइल से यूज़ करते हैं, ज़्यादातर ये जनरल यूज़ में नहीं आता है। इसको हम बोलते हैं ट्रांसमिशन लाइन स्पीकर। इसमें हम क्या करते हैं कि फ्रंट तो हमारा ओपन होता है, लेकिन बैक से जो फ्रीक्वेंसीज निकल रही है उसको हम इतना घुमाते हैं कि ट्यून्ड फ्रीक्वेंसी के अलावा जो फ्रीक्वेंसी जो ऑडियो भी उसमें मिक्स है वो सारे ही उसके अंदर एब्जॉर्ब होती है और फाइनली जो चीज़ निकलती है वो प्योर बेस होता है। तो इसकी भी इफिशियंसी बहुत अच्छी होती है, लेकिन इसकी डिज़ाइनिंग बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होती है। इसका फ़ायदा मैं बता देता हूं दोस्तों कि बहुत ही लो फ्रीक्वेंसी का आप रिस्पॉन्स इससे पैदा कर सकते हैं। यहाँ तक कि सबसोनिक यानी कि बीस के नीचे तक की फ्रीक्वेंसी भी आप इससे पैदा कर सकते हैं, जिसे सिर्फ महसूस किया जा सकता है, सुना नहीं जा सकता है। नेक्स्ट दोस्तों जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो एक तरीके से इनक्लोजर नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि आपको मैं बता दूं, तो वो है दोस्तों हॉर्न। तो हॉर्न दोस्तों एक इनक्लोजर नहीं होता है, हॉर्न एक कपलिंग होती है। ये स्पीकर और एयर के बीच में लगा होता है, यानी कि आपके स्पीकर और एयर को कनेक्ट करता है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने हॉर्न का एक वीडियो आपको दिखाया है। तो इसमें होता क्या है दोस्तों कि जो थ्रोट होता है वो बहुत ही नैरो होता है, जहाँ से आपकी ऑडियो निकलती है, और धीरे से उसको फैलाव दिया जाता है, यानी कि जो एयर से आपकी ऑडियो मिल रही है उसकी लिंकिंग बहुत अच्छी है। और जो थ्रोट होता है दोस्तों वहाँ पे एयर प्रेशर बहुत ही ज़्यादा हो जाता है, इसकी वजह से जो इफेक्टिव लोडिंग होती है हॉर्न की वो बहुत ज़्यादा हो जाती है, और इस लोडिंग की वजह से दोस्तों इसकी इफिशियंसी बहुत ही ज़्यादा होती है। सच कहिए तो हॉर्न कपलिंग की इफिशियंसी नॉर्मल एनक्लोजर की तुलना में टेन डी बी से भी ज़्यादा होती है, सिक्सटीन डी बी भी होती है। यानी कि बहुत कम वाट का हॉर्न स्पीकर उतनी लाउडनेस दे सकता है जितनी कि बहुत ज़्यादा वाट का आपका नॉर्मल स्पीकर दे। लेकिन दोस्तों इसमें एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, हॉर्न एक बहुत ही नैरो बैंड में काम करता है और साथ में जो आपके हॉर्न की लेंथ है दोस्तों वो भी फ्रीक्वेंसी जैसे जैसे घटती है उसकी लेंथ बहुत ज़्यादा बढ़ती जाती है। यानी कि फ्रीक्वेंसी जैसे जैसे घटेगी वैसे वैसे आपके हॉर्न का एक्सटर्नल रेडियस जो बाहर का गोला है और लेंथ बढ़ती जाएगी। तो प्रैक्टिकली एक सब बूफर लेवल या बूफर लेवल के लिए बहुत ही बड़ा हॉर्न हो जाएगा, कुछ इस तरीके का हो जाएगा। लोगों ने बनाए हैं थ्योरेटिकली, तो इतना बड़ा हॉर्न आप तो जानते ही हैं सबके लिए बनाना पॉसिबल नहीं है। लेकिन दोस्तों अगर आपने बना लिया तो यकीन मानिए कि इसकी इफिशियंसी इतनी ज़्यादा होती है कि एक हंड्रेड वाट का एम्पलीफायर भी एक सबवूफर हॉर्न पर लग के बिल्कुल तबाही मचा सकता है। तो दोस्तों मुझे यकीन है कि इस वीडियो को देखने के बाद में इनक्लोज़र के बारे में आपकी नॉलेज थोड़ा बहुत इंक्रीज ज़रूर हुई होगी और आपने कुछ आइडिया क्रिएट कर लिया होगा कि हाँ आपको किस तरीके का इनक्लोज़र चाहिए। वैसे तो मार्केट में फ्री सॉफ्टवेयर बहुत ज़्यादा अवेलेबल नहीं है, क्योंकि उसमें जो टी एस डाटा होता है स्पीकर का वो हमें डालना मुश्किल हो जाता है। पेड सॉफ्टवेयर है जिनके पास मार्केट में अवेलेबल स्पीकर्स का टी एस डाटा है, और इंडिया में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है कि जो भी ड्राइवर्स मिलते हैं तो उनका टी एस पैरामीटर्स हमें मिलता नहीं है। फिर भी अभी कुछ ड्राइवर्स आने लगे हैं प्रोफेशनल में स्पेशली, जिनके टी एस पैरामीटर्स मिल जाते हैं। तो टी एस पैरामीटर्स को लेकर नॉर्मल तरीके से, जुगाड़ के तरीके से, हर तरीके से किस तरीके से हम बॉक्स एक बनाएं, ये मैं आपको अगले वीडियो में डिस्कस करूंगा। और मैं आपको गारंटी देता हूं कि इस तरीके का कंटेंट और कोई नहीं दे पाएगा, तो बिना चैनल को सब्सक्राइब किए हुए मत छोड़िएगा। ओके दोस्तों, इसी के साथ मैं आपको इस वीडियो के लिए बाय बोलता हूं। अगले वीडियो तक नमस्कार।